तो आज के इस लेक्चर में हम कवर करेंगे चार्टर एक्ट्स उफ 1793 और 1813 और पिट्स इंडिया एक्ट 1784 कवर कर चुके हैं पिछले लेक्चर ने तो चलिए इनके इंपोर्टेंट प्रवीजिन्स देखते हैं तो बात आती है इंपोर्टेंट प्रवीजिन्स की तो सबसे पहले आपको पता होगा कि जब आपकी इस इंडिया कंपणी बनी और उसको रोयल चार्टर मिला इंडिया में आके ट्रेड करने का तो उस टाइम पर उसको मनवपली मिली थी मिनवपली किस चीज में मनोपली मिली इनके competition में इंडिया से जाके trade नहीं करेगी मतलब exclusive privilege इनने मिला था तो जो charter act of 1793 था उसने इस जो trade monopoly मिली थी ये privilege exclusive privilege जो company के पास था उसको further extend कर दिया for the period of 20 years मतलब already उनके पास monopoly थी और उनको further extension इस monopoly की मिल गई और उसके बाद जो था एक important बात और करी थी इनने इस act में ये कहा गया कि कोई भी जो low है जो किसी Indian subject के उपर rights confer करता है या उसकी property के related low है उसको print किया जाएगा और उसकी translation की जाएगी Indian languages में इस provision का क्या importance थी इसकी importance ये थी कि जो Indian subjects है अगर उनको कोई rights मिल रहे है या उनकी कोई property के related matter है तो उनको at least पता तो चलना चाहिए कि उनके पास क्या rights available है या क्या उनके पास immunities available है तो Indian languages में translate करना था उनको for the purpose so that people can know about their rights and immunities तो ये एक important provision था और एक और important provision था कुछ जादा important provision नहीं है बस तीन ही है last वाला जो हम cover कर रहे है वो ये है कि जो all members है home government के home government क्या थी जो एक तरह से government बनाई गई थी British government with respect to India मतलब British Indian government जो England में based थी मतलब जो offices England में बनाई हुए थे चाहे वो court of directors थे या चाहे वो court of proprietors थे या आपके board of control था तो वो सारे जो members थे उस वो जो Indian affairs को देख रहे थे of course उनको salaries तो pay कर नहीं थी पहले उनको क्या होता था कि उनको state tax checkers है मतलब Britain का एक्स checker है उससे pay किया जाता था लेकिन इस act में क्या कर दिया गया ये provision बना दिया गया देंगे तो basically ये charter act 1793 के कुछ important provisions थे उसके बाद जो next important act पास हुआ वो था आपका charter act of 1813 तो इस 1813 के charter act के आने के पीछे क्या basically एक context था वो देख लेते हैं तो इस time पे देखिए जब 1813 का charter act आना था उस time पे England में fierce debate चल रही थी on the issue of continuation of commercial privileges मतलब जो East India company को trade privileges मिले हुए थे कौन से trade privilege मिला था पिछली slide में आपको मैंने बताया कि उनको monopoly मिली हुई थी उसके context में काफी ज़्यादा debate चल रही थी कि क्या ये company को already जो मिला हुआ इसकी continuation और चलनी चाहिए या या ये बंद कर देनी चाहिए अब आप कोगे कि इतना ये ये जो debate है कि यो जो और पकट रही थी देखिए उस time पे क्या था कि Europe में और Britain में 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 ली less is fair कि theories जो थी वो जो और पकट रही थी मतलब government की intervention नहीं होनी चाहिए जो free enterprise है उसको encourage करना चाहिए जो entrepreneurs है उनको decisions लेने देने चाहिए और जो market forces है वो सारा कुछ decide करें कि कैसे distribution of goods होनी है या distribution of जो एक तरह से resources produced in the economy है उनकी वो distribution कैसे होनी है तो इस context में less is fair की theory जोर पकड रही थी और government intervention को एक तरह से भुरी नजर से देखा जा रहा था और ये कहा जा रहा जो इस्ट इंडिया कंपनी को monopoly मिली हुई है ये एक तरह से unfair practice है ये competition promote नहीं करती और ये जो privilege है ये खतम कर देना चाहिए और साथ की साथ एक तरह से of course अगर आप मान लीजिए कोई company है उसके employees है अगर वो किसी entity के साथ trade कर रहे हैं और हमें क्यों नहीं ये चीज करने का मुका दिया जा रहा तो हम भी तो equal subjects हैं जो British government की तो उस context में ये debate चल रही थी और demand की जा रही थी कि जो monopoly East India company को दी हुई है उसको कतम कर दिया जाए और उसके बाद और बाद जो important थी उस time पर ये भी था कि company जो है इंडिया में बहुत बड़ी political power बन चुकी थी उसके पास काफी territory आ चुकी थी उसने काफी territory पर इंडिया की subcontinent पर कबज़ा कर लिया था अब difficult हो गया था company के लिए to continue both as a commercial entity as well as a political entity तो कुछ division होनी जरूरी थी इस time पर कि कोई responsibility East India company company से ले ली जाए अल्टिमेटली देखिए एक इस इंडिया company was a company तो यह trading company थी तो एक तरह से वह government चला रही थी इंडिया में तो यह काफी काफी जादा एक तरह से dilemma वाली situation थी कि कि एक तरह company जो है जो जो in trade में engaged है वह एक government चला रही है तो of course उस context में debate तो होगी होगी कि British government उस context में interfere तो करेगी करेगी तो चलिए important provisions देख लेते हैं इसके main provisions क्या थे main provision यह थे कि इसमें जो company का charter है वह और 20 साल के लिए renew कर दिया गया मतलब उनको कर दिया गया कि देखिए आप इंडिया की government को चलाईए आप इंडिया के affairs को manage करिए और साथी साथ इंडिया के साथ trade भी करिए लेकिन आपकी जो monopoly है यह जो है trade में यह खतम हम कर देंगे तो trade monopoly 1813 के charter act में खतम कर दी गई लेकिन यहां पर एक चीज ध्यान रखने वाली बात है कि यह monopoly completely कतम नहीं करी गई थी एक चीज में इनकी monopoly छोड़ी गी वो था tea का trade मतलब चाय के trade में तो चाय के trade में already यह monopoly फिर से enjoy करने लगे मतलब इनके पास पहले पूरा जो भी goods है उन सभी monopoly थी लेकिन अब सिरफ चाय के trade में बची और साथ ही साथ इनकी monopoly किसके साथ trade में बची China के साथ मतलब अब यह इंडिया के साथ तो इनका जो trade था वो exclusive नहीं रहा और भी जो British merchants हैं या British entities हैं वो आके इंडिया के साथ trade कर सकती थी लेकिन China के साथ इनकी ही monopoly रही ठीके जी और साथ की साथ चाय में भी इनकी इंडिया के trade में तो एक्ट ने और बात क्या कही बात यह कही कि देखिए company है company अगर government चला रही है इतनी बड़ी territory है तो उसको control करना जुरूरी है company ने जो act है उसने सिधा सिधा यह कह दिया कि देखिए territories हैं जो company company ने इंडिया में acquire करी हुई है वो एक तरह से उन पे sovereign right जो है वो सिरफ crown का ही रहेगा मतलब एक तरह से आप यह लगा लीजिए कि act ने यह कहा कि जो company है वो सिरफ as a trustee का काम कर रही है British government की इंडिया में और ultimately जो territories इंडिया में acquire करी गई है वो उन पे किसका हक है उन पे exclusive and sovereign हक किसका है British crown का है तो यह clear कर दिया गया company को कि आपको आप यह सोचें कि आपको एक पूरे subcontinent की government आपको सुम दी जाएगी this is not possible ठीक है जी और उसके बाद इस act में और important चीज क्या हुई कि missionaries काफी देर से कह रहे थे Christian missionaries के हमें इंडिया में जाके preach करने दो हमें Christianity promote करने दो फिलाने दो तो इस 1813 के act में missionaries हैं उनको allow कर दिया गया कि वो इंडिया में जाएं और वहां पे settle हो पाएं under a license तो उनको license लेना पड़ता था और वहां पे जाके फिर अपना message जो Christianity का है अपनी Christian missionary activities को वो promote कर सकते थे और next जो last important provision था वो यह था कि इसमें देखिए एक पहली बार British government ने एक ऐसा कोई fund चलाया जिसमें एक तरह से एक declaration थी यह principle of state responsibility पहली बार उन्होंने कोई Indian subjects के welfare की responsibility ली हलाकि एक लाख amount कुछ जादा नहीं होती इसमें नोंने यह कहा कि हम एक लाख annually क्या करेंगे use किया जाएगा किसकी promotion में in the promotion of the education in literature and sciences तो हां एक step जरूर था उस direction में education की positive education की direction में positive step था लेकिन आप लगा लीजिए कि चाहिए आप कहिए कि एक लाख देखिए अब यह बात भी तो 19th century की हो रही है लेकिन फिर भी आप अपना दिमाग यूज करिए कि एक लाख से क्या ही हो जाएगा इतनी बड़े subcontinent में चाहे उस time की बात हो रही है तो बट फिर भी एक step हम अगर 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 consider करना हो exam point of view से तो वो तो पुछेंगे न हाना चाहे वो यह तो पूछेंगे नहीं कि काम amount या जादा amount थी वो तो यह पूछेंगे कि किस act में यह चीज करी गई है यह 1813 के act में यह चीज करीगी क्या यह true है है तो ऐसी चीज है तो यह main provisions थे आपके charter act of 1813 के और 1793 के तो पहुत जादा बड़े important provisions नहीं थे हाला के जो 1833 का charter act है उसके provisions काफी जादा है और वो next lecture में हम cover करेंगे आज के lecture में बस इतना ही है और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी दिन do ensure that you like it share it with your friends and also ensure that you subscribe to our channel lastly अगर आपको इस discussion की pdf चाहिए तो आप हमारे telegram channel के साथ जुड सकते हैं link आपको screen पे देख रहा है और यह link आपको description box में भी मिल जाएगा अब link पे click करिए और हमारे channel के साथ जुड़िये वहां पे आपको pdf मिल जाएगी सारी discussions की जो हम अपने channel पे करते हैं तो this is all about today's discussion thank you have a very nice day ahead